नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। आज के इस वीडियो में पिछले दो दिन का यानी कि 9 और 10 मार्च का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का current affairs बन सकता है और उससे जुड़ी हुई जितनी भी महत्वपूर्ण स्टैटिक जानकारी बन सकती है उसको आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा ताकि इस वीडियो के माध्यम से आपका मध्य प्रदेश का current affairs उसके साथ साथ मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित जो स्टैटिक पोर्शन है वह भी आपका यहाँ पर कवर हो जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज के इस वीडियो में सेशन आपका किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले आज का जो हमारा मध्य प्रदेश का current affairs है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद कल का जो current affairs है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद 2021 के मध्य प्रदेश के current affairs से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस यहाँ पर बनेंगे, उनको डिस्कस करेंगे। उसके बाद एमपीजी के इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कुछ डिस्कस करेंगे जो कि आगामी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। और सबसे लास्ट में यहाँ पर जो कल आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर बताएंगे। साथ ही एक नया क्वेश्चन जो है यहाँ पर आप सभी से पूछा जाएगा जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना होगा। तो इस प्रकार से हमारा पूरा के पूरा सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। और सबसे पहले आज का जो मध्य प्रदेश का हमारा current affairs है उसको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर निकल कर आता है कि मध्य प्रदेश के गुना जिले के रोहित जाधव ने मास्को में आयोजित इंटरनेशनल वुशु चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं। चार ऑप्शन है गोल्ड, सिल्वर, ब्रोंज या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन है, इनके द्वारा जो है यहाँ पर गोल्ड मेडल आपका जीता गया। ऑप्शन है गोल्ड मेडल हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो रोहित जाधव जिनका संबंध मध्य प्रदेश के गुना जिले से है, इन्होंने इंटरनेशनल वुशु चैंपियनशिप में आपका गोल्ड मेडल जीता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? मध्य प्रदेश के गुना जिले से ये आपके बिलोंग करते हैं। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो रूस के मास्को में आयोजित इंटरनेशनल वुशु चैंपियनशिप में गुना जिले के रोहित जाधव ने गोल्ड मेडल जीता है। और वुशु खेल की यहाँ पर बात करें कि यह क्या होता है, तो वुशु एक चीनी मार्शल आर्ट खेल है। लड़ाई गतिविधियों के साथ आंतरिक और बाहरी दोनों तरह के अभ्यास इसमें किए जाते हैं एवं इसे दो वर्गों ताओलो और संसो में भी आपका जो है बांटा गया है। तो देखिए यहाँ पर दो वर्ड आपके आए हैं ताओलो और संसो। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपका आ सकता है कि यह जो दो खेल, ये जो दो शब्द है इनका संबंध किस खेल से है। तो इस प्रकार के भी क्वेश्चन हमारी जो मध्य प्रदेश के एग्जाम्स होती है उनमें पूछा जाता है। तो हो सकता है आने वाले एग्जाम में इससे आपके आपसे जो है क्वेश्चन पूछ ले या फिर यह क्वेश्चन पूछ ले कि इंटरनेशनल वुशु चैंपियनशिप में जो आपके रोहित जाधव है उन्होंने कौन सा मेडल जीता, गोल्ड मेडल उनके द्वारा यहाँ पर जीता गया। और मध्य प्रदेश के किस जिले से बिलोंग करते हैं, तो मध्य प्रदेश के गुना जिले से आपके बिलोंग करते हैं।
चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर जो है हमारा निकल कर आता है कि जो बजरंगगढ़ का किला है मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो राइट आंसर बनेगा मध्य प्रदेश के गुना जिले में बजरंगगढ़ का किला आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का प्रथम आदिवासी शोध संचार केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो इसका भी जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा मध्य प्रदेश के गुना जिले में। अगला क्वेश्चन निकल कर आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो राइट आंसर आपका बनता है रूस। और अगर आपसे पूछा जाए कि रूस की राजधानी क्या है, तो रूस की राजधानी जो है आपकी मास्को है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है, तो उस रेल मार्ग का नाम है आपका ट्रांस साइबेरियन। ट्रांस साइबेरियन जो रेल मार्ग है मध्य सॉरी हमारे पूरे विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है और कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश सॉरी यह जो है आपका रूस देश में स्थित है। तो विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग कहाँ पर स्थित है, तो आपका रूस में जो है यह स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन रजिस्टर करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है, तो इसका भी जो है राइट आंसर आपका रूस बनेगा। और अगर आपसे पूछा जाए कि रूस की जो आपकी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है उसका नाम क्या है, तो स्पुतनिक वी जो है उसका नाम है। और स्पुतनिक वी की जो आपातकालीन यूज की जो मंजूरी है हमारे यहाँ पर, यानी कि इंडिया का जो drug controller general of India है उनके द्वारा भी जो है उसका आपातकालीन यूज की जो मंजूरी है वह दे दी गई थी। तो यह थी आपकी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। कुछ और फैक्ट आप यहाँ पर देख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि रूस जिसे कि पूर्व में सोवियत संघ द्वारा जो है जाना जाता था, तो इसने जो है विश्व का पहला अंतरिक्ष उपग्रह जो है आपका छोड़ा था। और क्वेश्चन बनेगा कि कब छोड़ा था, तो 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को जो है आपका छोड़ा गया था। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा, विश्व का पहला अंतरिक्ष उपग्रह किसने छोड़ा था, तो सोवियत संघ या रूस ने आपका छोड़ा था। कब छोड़ा था, 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को। अगला क्वेश्चन बनेगा आपका जो है यहाँ पर कुछ रिपीट हो गए हैं या जो आपके यहाँ पर फैक्ट है वह रिपीट हो गए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस जिले की रहने वाली कुंजन जवर मध्य प्रदेश की पहली योगा थेरेपिस्ट आपकी बन गई है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, सीहोर, रतलाम, इंदौर या ग्वालियर। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश के सीहोर जिले की रहने वाले कुंजन जवर मध्य प्रदेश की पहली योगा थेरेपिस्ट आपकी बन गई है। तो ऑप्शन है सीहोर जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। सीहोर जिले की रहने वाली कुंजन जौहर मध्य प्रदेश की पहली योगा थेरेपिस्ट बन गई है। उन्होंने उन्होंने हाल ही में आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा योग प्रमाणीकरण बोर्ड की परीक्षा असिस्टेंट योगा थेरेपिस्ट उत्तीर्ण कर सीहोर जिले का नाम पूरे प्रदेश में रोशन किया है। यह उपलब्धि अर्जित करने वाले कुंजन जो है मध्य प्रदेश की पहली महिला है। कुंजन के मुताबिक इस लेवल की परीक्षा अभी केवल उन्होंने उत्तीर्ण ही की है। कुंजन ने इसके पहले भी कई योग ग्रंथों में अष्टांग योग, योग, हठ योग, मंत्र योग, राजयोग, विन्यास योग, योग और नाद योग इत्यादि पर अध्ययन कर परीक्षा प्रतियोगिताएं भी आपकी जीती है। तो हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट बनता है कि मध्य प्रदेश की पहली योगा थेरेपिस्ट कौन है, नाम है आपका कुंजन जवाहर, और मध्य प्रदेश के किस जिले से बिलोंग करती है, तो मध्य प्रदेश के सीहोर जिले से ही आपके बिलोंग करती है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन बनेगा कि एमपी की पहली महिला बस ड्राइवर कौन है, तो उनका नाम याद आप याद रखिएगा ऋतु, ऋतु नरवाले। ऋतु नरवाले जो है मध्य प्रदेश की पहली महिला बस ड्राइवर है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली मध्य प्रदेश की पहली पर्वतारोही कौन है, तो उनका नाम है आपका मेघा परमार। मेघा परमार जो है आपके माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली मध्य प्रदेश की प्रथम महिला है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि भारत की पहली महिला फाइटर पायलट कौन है, तो इनका नाम है आपका अवनी चतुर्वेदी। अवनी चतुर्वेदी जो है भारत की पहली महिला फाइटर पायलट है। तो यह क्वेश्चन भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है और इनका संबंध किस राज्य से है, तो हमारे मध्य प्रदेश राज्य से जो है ये आपकी बिलोंग करती है। अगला क्वेश्चन बनेगा रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना आपका कहाँ पर स्थित है, बुधनी में स्थित है। और बुधनी जो है किस जिले के अंतर्गत आता है, तो यह जो है आपका सीहोर जिले के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आता है कि कुंवर चैन सिंह की छतरी, जिसे मध्य प्रदेश के प्रथम शहीद के नाम से भी आपका जाना जाता है, कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में जो है ये आपके स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश की किन महिलाओं को नारी शक्ति सशक्तिकरण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन निकल कर आते हैं, जोधियाबाई, माया अहिरवार, अलका श्रीवास्तव या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, यानी कि जोधियाबाई, माया अहिरवार, श्रीलंका, अलका श्रीवास्तव, इन तीनों को जो है आपका नारी सशक्तिकरण पुरस्कार 2021 से आपका सम्मानित किया गया और इन तीनों का जो संबंध है हमारे मध्य प्रदेश से है। चलिए देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो महिला दिवस के मौके पर अब यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं, तो 8 मार्च को जो है प्रतिवर्ष आपका महिला दिवस मनाया जाता है और उसी मौके पर विश्व महिला दिवस आपका मनाया जाता है। और उसी मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दिल्ली में देश भर से 29 महिलाओं को नारी सशक्तिकरण पुरस्कार से आपका सम्मानित किया और इन 29 महिलाओं में 3 महिलाएं हमारे मध्य प्रदेश की भी है।
बात करते हैं यहाँ पर जोध्याबाई की, तो इनका जो संबंध है उमरिया जिले से है। 22 वर्षीय बेगा चित्रकार है। इसके बावजूद अपनी कला के दम पर वह नारी सशक्तिकरण की मिसाल बनी है। साल 2019 में जोध्याबाई को बेगा की चित्रकारी की इटली में भी जो है आपकी प्रदर्शनी लगाई गई थी। दो और महिलाएं यहाँ पर आपकी बसती है, माया अहिरवार और अलका श्रीवास्तव। तो माया अहिरवार इनकी बात करें तो यह मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले से बिलोंग करती है और यहाँ पर अगर माया अहिरवार की बात करें तो यह जो है शिवपुरी जिले की आपकी रहने वाली है। इन्हें दोनों को जो है आपका यहाँ पर यह पुरस्कार दिया गया है, नारी सशक्तिकरण पुरस्कार जो है आपका यहाँ पर दिया गया है। और और इनको क्यों दिया गया है? क्योंकि कोविड वैक्सीनेशन का जो अभियान चलाया गया था उस दौरान इन महिलाओं ने सर्वाधिक टीके लगाने का कारनामा भी आपका किया था, यानी कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक टीके जो है इन दोनों ने आपके लगाए थे, इसलिए इनको 2021 का जो नारी सशक्तिकरण पुरस्कार है उससे आपका सम्मानित किया गया। साथ ही जोध्याबाई को भी आपका इससे सम्मानित किया गया है। तो देखिए सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि नारी सशक्तिकरण पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया? मध्य प्रदेश की तीन महिलाओं को सम्मानित किया किया गया, जोधियाबाई, माया अहिरवार और अलका श्रीवास्तव। जोधियाबाई का संबंध उमरिया जिले से है, माया अहिरवार का संबंध आपका छतरपुर जिले से है, वहीं अलका श्रीवास्तव इनका जो संबंध है आपका शिवपुरी जिले से है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनते हैं। अगला यहाँ पर बनेगा कि जो नारी सशक्तिकरण पुरस्कार 2021 है अभी हाल ही में दिया गया, 29 महिलाओं को दिया गया, जिसमें मध्य प्रदेश की तीन महिलाएं भी आपके शामिल है। तो सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन हमारा निकल कर आता है कि नारी शक्ति पुरस्कार या नारी सशक्तिकरण पुरस्कार की शुरुआत आपकी कब होती है? तो राइट आंसर आपका बनेगा वर्ष 1999 में, वर्ष 1999 में इसकी शुरुआत होती है। और प्रतिवर्ष आपका कब दिया जाता है? तो प्रतिवर्ष 8 मार्च को, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर भारत के सभी राज्यों की विभिन्न महिलाओं को जो है यह आपका पुरस्कार दिया जाता है। इस बार कितने को मिला? 29 महिलाओं को आपका दिया गया। अगला क्वेश्चन बनेगा कि इस पुरस्कार के अंतर्गत या इस पुरस्कार की राशि क्या है? तो 2 लाख रुपए की जो नगद पुरस्कार राशि है इसके अंतर्गत आपकी दी जाती है। अगला क्वेश्चन बनेगा राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? देखिए हमने हाल ही में बात की अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस तो आपका मनाते हैं 8 मार्च को। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल लेवल का जो वुमेन्स डे है हम जो है 8 मार्च को मनाते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें जो राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि हम नेशनल लेवल पर राष्ट्रीय स्तर पर मनाते हैं वह भी हमें यहाँ पर पता होना चाहिए कि कब मनाते हैं। तो राइट आंसर बनता है 13 फरवरी को। 13 फरवरी को प्रतिवर्ष जो है राष्ट्रीय महिला दिवस यहाँ पर मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि राष्ट्रीय बालिका दिवस आपका कब मनाते हैं? तो ध्यान रखिएगा प्रतिवर्ष 24 जनवरी, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं तो 13 अक्टूबर को, 13 अक्टूबर को जो है प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस आपका मनाया जाता है। तो ये चारों के चारों दिवस हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन जो है आपका यहाँ पर रिपीट हो गया है। अब जो है 2000 जो कल का हमारा Current Affairs था, यानी कि पिछले वीडियो का करंट Current Affairs था, उसका यहाँ पर एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि सतपुड़ा ऑरेंज के नाम से मध्य प्रदेश के किस जिले के संतरा बिकेंगे। चार ऑप्शन यहाँ पर थे आपके सामने, छिंदवाड़ा, रतलाम, उज्जैन या नागपुर। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है छिंदवाड़ा जिले के जो संतरा है वह सतपुड़ा ऑरेंज के नाम से जो है आपके यहाँ पर बिकेंगे। और इसके लिए जो राज्य शासन है उनको जो है आपकी राशि भी मिल चुकी है। साथ ही उन्होंने क्यूआर कोड और इसकी ब्रांडिंग और इसकी जो पैकेजिंग होती है उसके लिए भी जो है काम आपका यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अगला क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश की बेटी प्रज्ञा सिंह ने एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है। फेंसिंग का मतलब होता है तलवारबाजी जो चैंपियनशिप होती है उसमें कौन सा पदक जीता है, तो राइट आंसर बनता है इनके द्वारा जो है यहाँ पर आपका रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जो है आपका जीता गया। अगर पूछा जाए कि चैंपियनशिप आपकी कहाँ पर आयोजित हुई थी, तो यह जो है आपकी कजाकिस्तान कजाकिस्तान में जो है यह आपकी आयोजित हुई थी। और कब से कब तक आयोजित हुई थी, तो चौबीस फरवरी से तेरह मार्च तक इसका आयोजन किया गया था। और मध्य प्रदेश राज्य फेंसिंग अकादमी की स्थापना कब हुई थी, तो वर्ष 2007 में इसकी स्थापना होती है। अगला क्वेश्चन देखा जाता, बाल नशा मुक्ति के लिए मध्य प्रदेश के किस जिले को राष्ट्रीय स्तर पर आपका सम्मानित किया गया। चार ऑप्शन आपके सामने है, जबलपुर, रतलाम, उज्जैन या सागर। तो राइट आंसर आपका बनता है जबलपुर जिले को बाल नशा मुक्ति के लिए जो है पूरे देश भर में राष्ट्रीय स्तर पर जो है आपका सम्मानित किया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि यह जो यह जो आपका अभियान है कितने जिलों में चलाया गया था, पूरे भारत के दो सौ बहत्तर जिलों में, और मध्य प्रदेश के कितने जिलों में, तो मध्य प्रदेश के बावन जिलों में से पंद्रह जिलों में जो है यह अभियान आपका चलाया गया था। अगला क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश में सांची का दूध पाउडर प्लांट कहाँ स्थापित किया जाएगा, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा होगा। चार ऑप्शन थे जबलपुर, रतलाम, उज्जैन या इंदौर। तो राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश के इंदौर में सांची का दूध पाउडर प्लांट जो है आपका स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में स्काई वॉक जो है आपका बनाया जाएगा। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने थे, वन विहार नेशनल पार्क, माधव राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान या फिर कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। तो राइट आंसर बनता है वन विहार नेशनल पार्क में स्काई वॉक जो है आपका बनाया जाएगा। चलिए 2021 मध्य प्रदेश के Current Affairs के कुछ क्वेश्चंस जो है यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन निकल कर आता है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कोरोना वायरस पर जो है विजय पाने के लिए मोबाइल यूनिट की शुरुआत मध्य प्रदेश के किस शहर में की थी। तो राइट आंसर बनता है इसकी जो शुरुआत है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से जो है आपकी की जाती है।
अगला क्वेश्चन निकल कर आता है कि हाल ही में राज्य शासन ने अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान के उपाध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया है? तो राइट आंसर आपका बनता है सचिन चतुर्वेदी। सचिन चतुर्वेदी को जो है इस पद पर आपका नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला पंचकर्म अस्पताल जो है आपका कहां पर स्थापित हुआ है? तो मध्य प्रदेश के भोपाल में जो है इसकी स्थापना की गई है। अगला क्वेश्चन बनेगा, देश का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित होगा? तो राइट आंसर बनता है मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में इसको स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स जो है कहां पर स्थापित हुआ है? तो यह भी जो है मध्य प्रदेश के भोपाल में आपका स्थापित हुआ है। तो यह 2021 का जो मध्य प्रदेश का Current Affairs था उसका कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर आपके साथ डिस्कस कर लिया है। चलिए एमपी जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर खजुराहो में स्थित नहीं है? चार ऑप्शन है, तेली का मंदिर, चौसठ योगिनी मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर या फिर पार्श्वनाथ मंदिर। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन है तेली का जो मंदिर है वह जो है आपका खजुराहो में स्थित नहीं है। बाकी तीनों मंदिर यानी कि चौसठ योगिनी मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर और पार्श्वनाथ का मंदिर, तीनों के तीनों जो है आपके खजुराहो में स्थित है। और अगर आपसे पूछा जाए कि खजुराहो किस जिले के अंतर्गत आता है तो यह जो है मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के अंतर्गत आता है। इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में आपका कब शामिल किया गया? 1986 में जो है आपका शामिल किया गया। खजुराहो में आपका खजुराहो नृत्य समारोह जो है आपका प्रतिवर्ष आयोजित होता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1976 में इसकी शुरुआत होती है। और हाल ही में जो फरवरी में आयोजित हुआ 20 से 26 फरवरी 2022 तक का कौन से नंबर का था? तो आपका जो है अड़तालीसवें नंबर का जो है यह आपका यहाँ पर महोत्सव था, खजुराहो नृत्य समारोह था। तो यह भी जो है हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान क्यों प्रसिद्ध है। चार ऑप्शन है, बाघ संरक्षण, शैल चित्र संरक्षण, गोंडावन संरक्षण या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर बनता है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में बाघ संरक्षण के लिए जो है आपका यहाँ पर जाना जाता है, क्योंकि अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघ घनत्व है तो राइट आंसर आपका बनता है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। बात करें इसकी कि कहाँ पर स्थित है तो उमरिया में जो है ये आपका स्थित है। स्थापना कब होती है? 1968 में इसकी स्थापना आपकी जो है यहाँ पर की जाती है। और अगर पूछा जाए कि प्रोजेक्ट टाइगर में कब शामिल होता है तो 1992-3 में जो है इसको आपका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान से चरण गंगा नदी आपकी निकलती है, तो राइट आंसर बनेगा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से ही जो है आपकी यहाँ पर चरण गंगा नदी निकलती है। तो यह थी आपके बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी।
अगला क्वेश्चन है, अवंतीबाई कहाँ की शासिका थी? चार ऑप्शन है आपके सामने, रामगढ़, बरेला, चंदेरी या भोपाल। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन है अवंतीबाई जो है आपकी रामगढ़ की शासिका थी। तो ऑप्शन है रामगढ़ जो है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ कुंभ का मेला लगता है? चार ऑप्शन है प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन, नासिक, चित्रकूट, उज्जैन, प्रयाग या हरिद्वार, रामेश्वर, रामेश्वर पुरी, बद्रीनाथ, द्वारका या उज्जैन, पुरी, प्रयाग या हरिद्वार। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में जो है आपका हर चार साल के अंतराल में जो है यहाँ पर लगता रहता है। तो इसका जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है, वो बनता है ऑप्शन ए जो है राइट आंसर बनता है। प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक में जो है ये आपका मेला यहाँ पर लगता रहता है। तो मध्य प्रदेश सॉरी पूरे भारत में जो है चार स्थानों पर आपका कुंभ का मेला लगता है। प्रयागराज जो कि आपका कहाँ पर स्थित है, उत्तर प्रदेश में स्थित है। हरिद्वार जो कि आपका उत्तराखंड में स्थित है, उज्जैन जो कि हमारे मध्य प्रदेश में स्थित है और नासिक जो कि आपका महाराष्ट्र में स्थित है। यहाँ पर जो है आपका कुंभ का मेला लगता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि दुलादेव मंदिर कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन है खजुराहो, मंडला, ओंकारेश्वर या महेश्वर। तो राइट आंसर बनता है खजुराहो में जो है आपको दुलादेव का मंदिर भी देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है पर्यटन स्थल जो अपने मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। चार ऑप्शन है आपके सामने दंतेवाड़ा, मेहर, खजुराहो या मांडू। तो राइट आंसर बनता है खजुराहो जो पर्यटन स्थल है अपने मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम का गठन कब किया गया? चार ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ चौसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर या उन्नीस सौ सत्तासी। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी 1978 में मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम की आपकी स्थापना की जाती है। अगला क्वेश्चन है पंचमढ़ी मध्य प्रदेश की किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? चार ऑप्शन है विंध्याचल, सतपुड़ा, शिवपुरी पठार या मैकाल। तो राइट आंसर आपका बनता है सतपुड़ा पठार के अंतर सॉरी सतपुड़ा जो पहाड़ी है उस श्रृंखला के अंतर्गत आपकी जो है पंचमढ़ी आता है और पंचमढ़ी को जो है सतपुड़ा की रानी भी जो है आपका कहा जाता है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है, पंचमढ़ी को आपका कहा जाता है। या इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा कि जो पंचमढ़ी है किस पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आता है, तो ये जो है आपका सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा यहाँ पर देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ है कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल बेड़ाघाट कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है जबलपुर, रीवा, सतना या शहडोल। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है जो बेड़ाघाट है आपका कहाँ पर स्थित है, जबलपुर। यहीं पर यानी कि बेड़ाघाट में जो है आपको देखने को मिलेगा धुआंधार जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात, और जिसका निर्माण किसके द्वारा किया जाता है, नर्मदा नदी के द्वारा जो है इसका निर्माण आपका किया जाता है।
तो चलिए यहाँ पर जो है कल आप आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, उसका आंसर यहाँ पर बता देते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि मध्य प्रदेश में विश्व बैंक के सहयोग से मध्य प्रदेश वानिकी परियोजना कब आरंभ की गई थी। चार ऑप्शन थे 1990, 1995, 1980 या 1985। तो राइट आंसर आपका बनता है 1995, 1995 में जो है यह आपकी योजना मध्य प्रदेश वानिकी परियोजना विश्व बैंक के सहयोग से आपकी आरंभ की गई थी। और इसका राइट आंसर यहाँ पर नीतू सिंह बाथम के द्वारा जो है दिया गया। उन्होंने बताया कि 1995 में यह जो है आपकी शुरू की गई थी विश्व बैंक के सहयोग से। साथ ही भारत में सामाजिक वानिकी दिवस सन उन्नीस सौ इकहत्तर से आपका मनाया जाता है और इसका उद्देश्य कई देशों में वानिकी के माध्यम से अपने देश की मिट्टी और महत्व को समझे और उनका संरक्षण रखे, इसलिए जो है मनाते हैं। कब मनाते हैं? प्रतिवर्ष जो है 21 मार्च को जो है यह आपका मनाया जाता है। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून एवं उसका जो क्षेत्रीय कार्यालय हमारे मध्य प्रदेश के जबलपुर में स्थित है। वानिकी अनुसंधान एवं मानव विकास अनुसंधान आपका कहाँ पर स्थित है? छिंदवाड़ा में स्थित है। और वन अनुसंधान केंद्र आपका कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है हैदराबाद में आपका स्थित है। चलिए आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि प्रसिद्ध ध्रुपद गायक कुमार गंधर्व किस स्थान से संबंधित थे। चार ऑप्शन है खंडवा, देवास, मेहर या ग्वालियर। तो इसका जो भी राइट आंसर हो, जो भी सही जवाब हो, आप सभी को हमें कमेंट करके बताना है। तो यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के current affairs का सेशन। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो अगर आप daily चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक इसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.